हेलो बच्चो हिंदी पोयम 13 चानता रहे वक्षीट आंसर की तो बच्चो आज हम पोयम 13 की वक्षीट आंसर की करेंगे नमबर वन पे दिया है चित्रों के नाम पूरे करो complete the names तो यहाँ पर कुछ चित्र दिये है वो देखकर हम उसके यहाँ पर नाम पूरे करने है वन नमबर पे दिया है यह चित्रों है और यहाँ पर दिया है खाली जगा खो तो यह किसका चित्रों है आंख तो यहाँ पर क्या आएगा आख यह चित्र दिया हुआ है और यहाँ पर दिया है खाली जगा द तो चित्रों में क्या दिखाई दे रहा है चान तो यहाँ पर दिया हुआ है तो हम यहाँ पर लिखेंगे चा खाली जगा में लिखेंगे चा तो सब्द बनेगा चान नमबर थ्री पर ये चित्र दिया है और दिया है खाली जगा द तो चित्रों में क्या दिखाई दे रहा है गेंद तो यहाँ पर हम लिखेंगे गेंद तो सब्द बनेगा गेंद यहाँ पर ये चित्र है और यहाँ पर दिया है खाली जगा तरा तो बच्चों चित्रों में क्या दिखाई दे रहा है संत्रा तो यहाँ पर तव और रा पहले से दिया है तो हम लिखेंगे खाली जगा में सं तो शब्द बनेगा संत्रा नमबर टू दूट से बनने वाली किनही चार चीजों के नाम लिखो तो बच्चों यहाँ पर दूसरे बनने वाली चीजों के नाम लिखने है हमें तो दूसरे बनने वाली चीज में आएगा खीर हलवा छास पनीर बच्चों दूसरे और कई चीज़े बनती हैं जैसे दही चा, कॉफी आप लिख सकते हो त्री नमबर पर दिया है सुनकर लिखो स्रूत लेग, डिक्टेशन तो बच्चों यहाँ पर मैं वर्ड्स बोलूँगी आपको सुनकर लिखना है और यहाँ पर मैं भी लिखूंगी नमबर वान पूँच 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 नमबर टू मुह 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 नमबर त्री अण्दर अंदर नमबर पूर अंगुटी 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 नमबर प्रवन उंट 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 नमबर शीक्स पतंग पतंग इस तरह से बच्चों आपको वक्षिट बुक में पोयम 13 की वक्षिट आंसर की लिखना है ठैंक यू